नमस्कार दोस्तों चत्तीसगर लेटस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है कोरबा में पकड़ाया सेक्स रेकेट, छेह लर्किया आरेस्ट शेहर के बीचो बीच चल रहा था जिस्म फरोशी का धंधा लोगों की शिकायध के बाद एकशन, चत्तीसगर के कोरबा में पुलिस ने सेक्स रेकेट का खुलासा किया है शेहर के बीचो बीच स्थित एक मकान में लंबे समय से जिस्म फरोशी का धंधा चल रहा था जिसकी शिकायत पुलिस से की गई थी शिकायत के बाद पुलिस ने कार्रवाई की है मौके से छे लड़कियों और दो पुरुष को पकड़ा गया है मामला सिविल लाइन थाना क्षेत्र के एंपी नगर आवासिये परिसरका है असल में मकान में चल रही गतिविधियों को लेकर आसपास के लोग काफी समय से परेशान थे जिनकी शिकायत के बाद पुलिस को पता चला था कि मकान मालकिन की देखरेख में ही ये सब चल रहा है CSP के नेत्रित्व में बनाई गई पुलिस की टीमों ने इस अर्डे पर दबिश दी पुलिस की पांच गारियों के यहां पहुचने के बाद मकान में मौजूद लोग दर गए और भागने की फिराक में थे मगर ऐसा हो ना सका पुलिस में मौके से सभी को अरेस्ट कर लिया है बताया जा रहा है कि गिरफतार लोगों में से दो लोग मकान मालिक ही है अब आरोपियों से पूछताच के साथ पुलिस इस मामले में शामिल अन्य लोगों के बारे में जानकारी जुटा रही है शेहरी क्षेत्र में और भी जगहों पर इस तरह की गतिविदियों के संचालन होने की खबरे मिल रही है